हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे if else statement की। तो देखिए if statement क्या होता है, उसमें सिंगल स्टेटमेंट हम कैसे देते हैं इफ़ की कंडीशन में, और मल्टीपल स्टेटमेंट कैसे देते हैं, ये हम लोग लास्ट टू लेक्चर में देख चुके हैं। आज हम लोग बात करेंगे <clears throat> कि if else statement का कैसे यूज़ होता है और उसमें हम किस फॉर्मेट में चीज़ों को, स्टेटमेंट्स को दे सकते हैं। तो now we today we will discuss if else statement. ठीक है, इसमें क्या होता है कि the if statement by itself will execute a single statement sorry और a group of statement when the condition following if is true, it does nothing when the condition is false. अब इसमें बात ये आती है कि अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि भाई हमने ये किया था कि इफ़ करके हमने यहाँ पे कोई कंडीशन दी और अगर वो ट्रू होता था तो इसके अंदर जो स्टेटमेंट लिखे हुए हैं वो एग्जीक्यूट होते थे, ठीक। और एल्स, तो एल्स में ये था कि अगर कंडीशन नहीं ट्रू है तो हम कुछ नहीं करते थे, ठीक। अभी तक तो हम लोगों ने सिंपल if statement में ये पढ़ा था। If else में क्या होता है कि मान लीजिए अगर हमें इस तरह की स्टेटमेंट देनी है कि अगर कंडीशन ट्रू है तो ये काम कीजिए, जैसे हमने कहा से इफ़, और हमने यहाँ पे लिखा से कोई कंडीशन लिखी, क्लियर। अब हमने कहा कि साहब अगर कंडीशन ट्रू है तो ये काम कीजिए, ठीक, नहीं तो मतलब नहीं मतलब एल्स ये काम कीजिए। तो इस तरह की जो और यहाँ पे स्टेटमेंट एंड हो जाएगा। तो इस तरह का जो अगर हमें कंडीशन देनी है तो इसको बोलते हैं if else statement, ठीक। अब इसको I think कि आप बेटर एक एग्जाम्पल से आपको हम समझाते हैं, तो एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि सपोज कीजिए, मान लीजिए एग्जाम्पल लेते हैं हम, हमने कहा in a company and employees is paid as under. मान लीजिए किसी कंपनी में किसी एम्प्लॉय को इस तरह पेमेंट की जाती है कि अगर, देखिए हम आपको क्वेश्चन पूरा नहीं डिक्टेट करते हैं, टाइम वेस्ट होगा, हम आपको लिख देते हैं if his basic salary is less than fifteen hundred, मान लीजिए उसकी बेसिक सैलरी एम्प्लॉय की अगर पंद्रह सौ से कम है, ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि साहब एच आर ए जो है वो दस परसेंट दीजिए बेसिक सैलरी का, दस परसेंट ऑफ बेसिक सैलरी ऐसे समझ लीजिए, और डी ए जो देना है वो हमको देना है ninety percent of basic salary, ठीक। उसके बाद if his salary is either equal to और अबव फिफ्टीन हंड्रेड, मतलब अगर उसकी बेसिक सैलरी ग्रेटर देन और इक्वल टू कितनी है पंद्रह सौ या उससे ज़्यादा।
तो हमें क्या करना है, तो हमें एच आर ए देना है उसको केवल पाँच सौ रुपये, ठीक है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ ओनली। और जो डी ए देना है हम लोगों को, डी ए उसको देना है हमें ninety eight percent of basic salary. तो ये दो कंडीशन है। अब इसमें क्या करना है, if the employee salary is input through the keyboard write a program to find his gross salary. इसमें बेसिक सैलरी जो है वो हम कीबोर्ड से इनपुट करेंगे और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है फाइंड ग्रॉस सैलरी या टोटल सैलरी। इस चीज़ का हमें प्रोग्राम बनाना है, ये कंडीशन है। अगर बेसिक सैलरी जो हम इनपुट कर रहे हैं कीबोर्ड से वो पंद्रह सौ से कम है तो एच आर ए टेन परसेंट देना है बेसिक सैलरी का और डी ए नाइन्टी परसेंट देना है। और अगर बेसिक सैलरी पंद्रह सौ या उससे ज़्यादा है तो हमको एच आर ए देना है केवल पाँच सौ रुपये और डी ए हमको देना है ninety eight percent of basic salary और हमें टोटल सैलरी निकालनी है। तो इसका अगर हमको सी प्रोग्राम बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे, मान लीजिए हमने से सबसे पहले कमेंट लाइन लिख दिया कि calculation of, calculation of gross salary, ये तो हमने कमेंट लाइन लिख दिया समझने के लिए कि किस चीज़ का प्रोग्राम है। फिर हमने क्या किया, नेक्स्ट हमने ये मेन फंक्शन लगाया, ठीक, ये मेन की बॉडी शुरू हुई। सबसे पहले वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे, तो चूंकि देखिए इसमें पॉइंट और ये, ये सारी चीज़ें आ सकती हैं, तो हमने डिक्लेयर किया फ्लोट, फ्लोट वेरिएबल डिक्लेयर किया। एक वेरिएबल हमने लिया बेसिक सैलरी के लिए बी एस, उसके बाद हमने कहा कि साहब ग्रॉस सैलरी के लिए हमने ले लिया जी एस, फिर हमने कहा कि हाउस रेंट के लिए हमने लिखा एच आर ए और डी ए के लिए हमने लिख लिया डी ए। ये वेरिएबल हमने डिक्लेयर कर दिए। अब उसके बाद सबसे पहले क्या करना है, हमको बेसिक सैलरी इनपुट करनी है। तो हमने यहाँ पे लिखा printf enter the basic salary, basic salary enter कीजिए, ये मैसेज आ जाएगा स्क्रीन पे। उसके बाद बेसिक सैलरी को इनपुट कराना है तो हमने स्कैनएफ किया, यहाँ पे डाटा टाइप फ्लोट है तो परसेंटेज एफ लिखा, कोट्स क्लोज, ये कॉमा, इनपुट वेरिएबल है तो एम्परसेंड लगाएंगे और बेसिक सैलरी हो गया बी एस, ये स्टेटमेंट दे दिया हमने। तो अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बेसिक सैलरी इनपुट हो जाएगी, ठीक। अब उसके बाद क्या होगा कि अब हम कंडीशन लगाएंगे, तो कंडीशन हमने ये लगाया कि हमने कहा कि इफ basic salary is less than one thousand five hundred, ऐसा लिखा हमने, ठीक। तो हमको क्या करना है, हमको ये काम करना है, एच आर ए इतना देना है और डी ए इतना देना है। तो if basic salary less than five fifteen hundred, तो हमने क्या किया, यहाँ पे ये इफ़ का बॉडी शुरू की और हमने सबसे पहले एच आर ए कैलकुलेट किया। H R A is equal to हो गया कितना, टेन परसेंट। तो ten percent of basic salary मतलब basic salary into ten divided by hundred, ये एच आर ए आ जाएगा, ठीक। अब यहीं पे हम मान लीजिए नेक्स्ट लाइन लिख देते हैं। उसके बाद क्या करना है, डी ए हमें नाइन्टी परसेंट करना है, तो हमने कहा कि D A is equal to कितना हो जाएगा, basic salary into ninety divided by hundred, ये डी ए आ गया हमारा, ठीक। और इसको हम बस कैलकुलेट कर लिए, हम बाहर आ गए इससे। और एल्स में, एल्स में यह है कि अगर बेसिक सैलरी पंद्रह सौ या उससे ज़्यादा है, तो यहाँ हमने लिखा एल्स, ठीक है। फिर एल्स की स्टेट बॉडी यहाँ पे शुरू की हमने। एच आर ए तो सीधा सीधा हमें पाँच सौ ही देना है फिक्स, तो हमने लिख दिया फाइव हंड्रेड, ठीक। डी ए कैलकुलेट करना है तो डी ए इक्वल टू हो गया नाइन्टी एट परसेंट, यानी basic salary into ninety eight divided by hundred, ये हो गया। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे एल्स हमने क्लोज कर दिया, तो हमारा जो भी हमें एच आर ए या डी ए देना है दोनों कंडीशन में, अगर सैलरी कम है तो भी पंद्रह सौ से और ज़्यादा है तो भी ये कैलकुलेट हो जाएगा। और जब ये कैलकुलेट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, gross salary is equal to basic salary plus D A plus H R A, यहाँ पे हमारा ग्रॉस सैलरी कैलकुलेट हो जाएगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसको हम प्रिंट करा देंगे प्रिंट एफ, ठीक है। और यहाँ हमने लिखा gross salary is equal to rupees मान लीजिए हमने लिखा, और फिर यहाँ पे percentage F quotes closed comma, और यहाँ पे हम लिख देंगे ग्रॉस सैलरी किस वेरिएबल में है, जीएस में, ये हमने लिख दिया जीएस, और यहाँ पे स्टेटमेंट क्लोज, और ये हो जाएगा मेन की बॉडी क्लोज, ठीक। तो इस तरह से if else statement में क्या होता है कि हम दोनों, मतलब अगर कंडीशन ट्रू है तो भी हम उसको कर सकते हैं, और अगर कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही है तो भी अगर हमको कुछ करना है तो वो भी हम इसमें कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल एग्जाम्पल है if else statement की। अब इसको अगर आप फ्लो चार्ट से समझते हैं तो आपको और क्लियर, मैंने आपसे कहा है कि फ्लो चार्ट से अगर आप क्लियर कर लेंगे तो आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएंगे। अब इसी प्रॉब्लम को मान लीजिए अगर हम फ्लो चार्ट से समझते हैं तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमें मालूम है सबसे पहले क्या होगा, स्टार्ट होगा, तो यहाँ हमने कहा स्टार्ट, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें करना है बेसिक सैलरी इनपुट करनी है। तो ये इनपुट के लिए हमने ब्लॉक लगाया, यहाँ हमने लिखा इनपुट और बेसिक सैलरी, ठीक। अब उसके बाद इनपुट करने के बाद क्या होगा, हमें इसको चेक करना होगा, यानी कंडीशनल स्टेटमेंट। तो कंडीशनल स्टेटमेंट हमेशा इस तरह के ब्लॉक ब्लॉक्स में लिखते हैं। तो हमने कहा कि साहब is basic salary is less than fifteen hundred, ठीक। अब इधर मान लीजिए हमने लिखा यस और इधर हमने कहा नो, ठीक। तो अब अगर जब यस करना है तो क्या करना है, हमें दस परसेंट एच आर ए और नब्बे परसेंट बेसिक सैलरी का डी ए देना है, ठीक है। तो अगर हमको ये करना है तो हम यहाँ पे यस वाले केस में लिखेंगे, यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। यहाँ हमने कैलकुलेट किया H R A is equal to basic salary into ten divided by hundred, ये एच आर ए कैलकुलेट हो गया। अब डी ए भी चाहे आप यहीं कैलकुलेट कर सकते हैं, चाहे आप अलग बॉक्स में भी लिख सकते हैं। उसके बाद हमने कहा D A is equal to हो गया हमारा basic salary into ninety divided by hundred, ये कैलकुलेट हो गया। अब जब ये कैलकुलेट हो जाएगा उसके बाद, ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, चूँकि हमें एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट एक ही रखना होता है, तो ये दोनों कैलकुलेट करके आप अभी यहाँ ले आइए एक कनेक्टर पे, छोड़ दीजिए यहाँ पे। अब आ जाइए नो के केस में, अगर बेसिक सैलरी पंद्रह सौ से बराबर या ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, तो फिर हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे एच आर ए और डी ए। तो यहाँ हम लिखेंगे H R A is equal to कितना हो जाएगा, तो एच आर ए इस केस में तो हमें पाँच सौ रुपये फिक्स देने हैं, तो हमने लिखा फाइव हंड्रेड, और डी ए कितना के देना है हमें नाइन्टी एट परसेंट, तो B S into ninety eight divided by hundred, ये आ गया। अब यहाँ से जो एच आर ए और डी ए आया उसको भी आप यहाँ पे लाके सम कर दीजिए, ठीक। अब जब हमारे पास एच आर ए और डी ए आ चुका है तो अब हमें क्या कैलकुलेट करना रह गया, ग्रॉस सैलरी। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ग्रॉस सैलरी कैलकुलेट कर लेंगे। तो gross salary is equal to हो जाएगा basic salary plus D A plus H R A, ये कैलकुलेट हो गया। अब इसको हमें केवल प्रिंट करा देना है, तो हमने कहा प्रिंट एफ स्टेटमेंट दे देंगे, ये हमने दिया प्रिंट, और क्या करना है हमें, ग्रॉस सैलरी, तो प्रिंट जी एस, ठीक। और यहाँ पे प्रोग्राम एंड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने दे दिया स्टॉप स्टेटमेंट। तो इस तरह से देखिए हर प्रोग्राम का अगर आप फ्लो चार्ट <clears throat> बनाएंगे तो आपको प्रोग्राम को समझने में, प्रोग्राम को करने में, आगे उसी प्रोग्राम को किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में करने में आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर रहेंगे। तो अब इसमें एक दो चीज़ें जो जब आप if statement use करते हैं, if else statement, तो वो जो आपको ध्यान में रखने की इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको और बता दे रहा हूँ कि देखिए इसमें पहला क्या है कि देखिए यहाँ पे चाहे तो आप लिख सकते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। इसमें क्या है, फर्स्ट कि the group of statements after the if up to and not including the else is called an if block. मतलब इफ लिखने के बाद आपने ये कंडीशन दी, उसके बाद ये आप, इसके बाद आप ये जो भी स्टेटमेंट लिखते हैं एल्स के पहले तक, ये कहलाता है क्या, ये कहलाता है इफ ब्लॉक, ठीक। ऐसे ही एल्स लिखने के बाद आप ये जो भी स्टेटमेंट्स लिखते हैं आप यहाँ से एंड होने तक, ये कहलाता है एल्स ब्लॉक। पहली चीज तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक। अब आ जाइए सेकंड पॉइंट पे। सेकंड पॉइंट क्या है कि else statement is written exactly below the if. The statements in the if block and those in the else block have been intended to the right. तो ये जो देख रहे हैं आप, मैं इफ के ठीक नीचे एल्स लिख रहा हूं और इन स्टेटमेंट्स को थोड़ा सा मैंने राइट शिफ्ट करके लिखा हुआ है। क्यों? ये केवल एक फॉर्मेटिंग कन्वेंशन है कि इससे फ़ायदा क्या होता है कि प्रोग्राम को समझने में आसानी रहती है, या इसको आप दूसरे ढंग से कह सकते हैं बेटर डॉक्यूमेंटेशन। अदरवाइज टेक्निकली इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि इफ़ को आप इसी के नीचे लिख दीजिए या यहीं पे करली ब्रेसेस बना के यहीं शुरू हो जाइए, लेकिन जब आप इस तरह प्रोग्राम लिखते हैं तो प्रोग्राम को समझने में, पढ़ने में, अगर कोई एरर हुई है तो उसको फाइंड आउट करने में आसानी रहती है, ठीक। थर्ड पॉइंट आ जाइए, क्या है कि इफ ब्लॉक के अंदर मान लीजिए अगर आपके इफ और एल्स इस ब्लॉक के अंदर एक स्टेटमेंट है, if there is only one statement, तो क्या होगा, आप इन करली ब्रेसेस को, ठीक है, और इस करली ब्रेसेस को आप हटा सकते हैं। मतलब अगर इफ के अंदर या एल्स के अंदर आपको एक सिंगल स्टेटमेंट देना है, सिंगल स्टेटमेंट, तो there is no need of these curly braces. मतलब क्या हुआ, आप ऐसे लिख सकते हैं, देखिए मैं एग्जांपल देके बता रहा हूं कि इफ आपने लिखा से सपोज कीजिए आपने कहा if x is greater than five, ऐसे मान लीजिए, ठीक, या जो एग्जाम्पल लेके हम लोग प्रॉब्लम हमने समझा है उसी को लेके करते हैं। तो मान लीजिए हमने ऐसे कहा if basic salary is less than 1500, तो हमने मान लीजिए हमें एक स्टेटमेंट देना है कि print F employee C grade, तो हम अगर एक ही लाइन देनी है तो हम यहीं पे दे सकते हैं print F employee is C grade, ठीक, ऐसे। और एल्स, तो आप यहाँ पे लिखेंगे एल्स, अगर आपको इसमें भी सिंगल स्टेटमेंट देना है तो अगर मान लीजिए 1500 से ज़्यादा है उसकी, तो आपने लिख दिया print F employee is B grade, ऐसे। तो कहने का मतलब ये है, और यहाँ जाके स्टेटमेंट एंड होगा। तो अगर आपको इफ या एल्स में सिंगल स्टेटमेंट देना है तो इन करली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं है, इनकी ज़रूरत तभी पड़ेगी जब यहाँ पे मल्टीपल स्टेटमेंट आपको देने होंगे। क्लियर? और लास्ट पॉइंट जो है फोर्थ पॉइंट डी, वो क्या है कि as with the if statement, the default scope of else is also the statement immediately after the else. To override this default scope, a pair of braces as shown in the above example must be used. ठीक है, मतलब कि जो डिफॉल्ट स्टेटमेंट है एल्स के बाद क्या एग्जीक्यूट होगा, तो जैसे ही आपका ये एल्स एंड होगा और यहाँ आप ये सेमी कॉलन लगाएंगे, स्टेटमेंट एंड करेंगे, प्रोग्राम में इसके बाद जो स्टेटमेंट होगा वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो आई होप कि आपको if else statement एकदम क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट्स, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। Thank you.